Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मेरा नाम है Rishi. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं EWS certificate के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग हैं, जो जनरल कास्ट के लोग हैं, उनको जो है दस परसेंट का आरक्षण दिया जाता है, जो कि EWS certificate बनाने के बाद मिलता है। तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं और अपना जो ews certificate बनवाना चाहते हैं तो आप किस प्रकार से ऑनलाइन आवेदन करेंगे, पूरा स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। साथ में दोस्तों आपको बता दें कि ews certificate बनवाने का जो प्रोसेस है उसमें जो है थोड़ा सा बदलाव कर दिया गया। अब जो है प्रोसेस थोड़ा सा आसान कर दिया गया है और जो नया प्रक्रिया है वो किस प्रकार से आपको जो यहाँ पे प्रक्रिया पूरा करना है उसके बारे में फुल डिटेल आपको हम देने वाले हैं। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सिर्फ यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन करने से ही आपका जो है यहाँ पे EWS certificate नहीं बन जाता है, आपको जो कुछ फिजिकल वेरिफिकेशन भी करवाना होता है अपने डॉक्यूमेंट्स का। तो यहाँ पे जो वेरिफिकेशन का प्रोसेस है दोस्तों वो पहले कुछ और था, अब जो थोड़ा सा बदल दिया गया है। तो नया जो प्रोसेस जारी किया गया है उसके बारे में पूरा डिटेल आपको हम जानकारी देने वाले हैं। साथ में स्टेप बाय स्टेप आपको जो एक आवेदन करके भी दिखाने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को और जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर आप EWS certificate बनवाना चाहते हैं तो आपको जो है सबसे पहले ऑनलाइन आवेदन किस प्रकार से करना है, उसके बाद हम आपको वेरिफिकेशन प्रोसेस आपको बताने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको जो इस वेबसाइट पे आना होगा, इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक नहीं मिलता है तो आप जो डायरेक्ट सर्विस प्लस बिहार जैसे ही आप टाइप कीजिएगा तो ये वेबसाइट आपको फर्स्ट नंबर पे ही मिल जाएगा। उसके बाद भी अगर नहीं मिलता है तो आपको लिखना है वाई टी डी सी। जैसे ही आप वाई टी डी सी लिखिएगा तो आपको जो है मेरा वेबसाइट ओपन होकर चला आएगा। उस वेबसाइट को आपको खोलकर वहां पे आपको EWS certificate के बारे में जानकारी दिया गया, उस पोस्ट के माध्यम से भी आप इसकी लिंक पे आ सकते हैं। अब यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हैं आरटीपीएस की सेवाएं। तो यहाँ पे सबसे पहले जो है यहाँ पे जाति आय निवास प्रमाण पत्र बनाया जाता है। तो इसी में दोस्तों आपको यहाँ पे जो है आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए आय और संपत्ति प्रमाण पत्र निर्गमन, तो यहाँ पे आपको जो है क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करते हैं तो आपको जो कुछ यहाँ पे जो है पूछा जाता है, जैसे अंचल अधिकारी स्तर पे आप बनाना चाहते हैं, अनुमंडल पदाधिकारी स्तर पे बनाना चाहते हैं या फिर जिला पदाधिकारी स्तर पे। तो हमें करना क्या है, यहाँ पे सीओ स्तर यानी कि अंचल अधिकारी स्तर पे हमें जो है क्लिक करना है। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार से आपको जो एक वेबसाइट ओपन होकर आ जाता है। तो कुछ इस प्रकार से आपको जो ये वेबसाइट ओपन होकर आता है। दोस्तों, बहुत सारे लोग यहाँ पे ये बोलते हैं कि यहाँ पे सिर्फ एक जिले का नाम आता है, लेकिन मैं आपको दिखा दूंगा कि किस प्रकार से जो है यहाँ पे सभी जिलों का यहाँ पे आवेदन हो रहा है। सबसे पहले आपको जो यहाँ पे फॉर्मेट चुनना होगा, आप हिंदी में लिखना चाहते हैं या फिर हिंदी इंग्लिश में, तो आपको जो यहाँ पे हिंदी रहने देना है। उसके बाद आपको जो यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल फीमेल जो भी आपको सेलेक्ट करना है यहाँ पे सेलेक्ट कर दीजिएगा। उसके बाद अभिवादन यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है।
तो आप यहाँ पे जो भी आपको है यहाँ पे सेलेक्ट कर दीजिए। उसके बाद नेम ऑफ एप्लीकेंट यहाँ पे इंग्लिश में और यहाँ पे हिंदी में लिखना है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे देना है। उसके बाद जो है आधार संख्या आपको जो है यहाँ पे देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो करना क्या है, नीचे आना है। अगर आप यहाँ पे आधार नंबर देते हैं तो हो सकता है कि यहाँ पे आपको आधार वेरीफाई करने के लिए भी आता है। तो अगर आप आधार वेरीफाई करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। अगर आप नहीं करना चाहते तो यहाँ पे आधार नंबर जो है इसको आप फिल मत कीजिए। अगर आप फिल करते तो आधार वेरिफिकेशन का यहाँ पे ऑप्शन आएगा और आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा, आपका जो मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा आधार कार्ड में, और उसके बाद आपको जो है वेरीफाई करना होगा। उसके बाद आपको जो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल देना है। यहाँ पे आपको जो स्टेट डालना है तो स्टेट में आपको जो यहाँ पे बिहार आ जाएगा, आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको जो जिला यहाँ पे सेलेक्ट करना है तो आप जिस भी जिले से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों बहुत सारे लोग बोलते हैं कि यहाँ पे सिर्फ एक ही जिले का नाम आता है, लेकिन आप देख सकते हैं कि लगभग सभी जिले का, लगभग क्या सभी जिले का यहाँ पे आपको नाम मिल जाएगा। आप जिस भी जिले से यहाँ पे आपको जो सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको दोस्तों यहाँ पे जो अपना अनुमंडल सेलेक्ट करना होगा, अनुमंडल यहाँ पे आपको जो दिख जाएगा, आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो अपना ब्लॉक सेलेक्ट करना होगा, जो भी आपका ब्लॉक पड़ता है वो ब्लॉक आपको जो यहाँ पे सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको जो है ग्राम पंचायत या फिर नगर निगम या फिर नगर परिषद, नगर पंचायत, आपका जो भी पड़ता है आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर देना है। अगर आप गांव के एरिया से आते हैं तो आपको जो है ग्राम पंचायत यहाँ पे सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो वार्ड नंबर लिखना है। दोस्तों वार्ड नंबर आप दे सकते हैं या फिर नहीं भी दे सकते हैं, कोई भी यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद आपको जो यहाँ पे ग्राम ग्राम पंचायत सेलेक्ट करना है। ऊपर जैसे ही आप ब्लॉक सेलेक्ट कीजिएगा आपका जो ग्राम पंचायत यहाँ पे आ जाएगा। तो आपको जो अपना पंचायत सेलेक्ट कर देना है। पंचायत सेलेक्ट करने के बाद आपको जो नीचे आना है। नीचे आने के बाद सबसे पहले आपको जो अपने गांव का नाम लिखना है, उसके बाद यहाँ पे जो डाकघर लिखना है, उसके बाद थाना यहाँ पे आपको जो सेलेक्ट कर देना है। तो थाना आपको जो यहाँ पे आ जाएगा, तो मैं जो यहाँ पे अपना थाना सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको जो पिन कोड डालना है, यहाँ पे अगर आप होल्डिंग नंबर डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। उसके बाद सर्किल नंबर आपको डालना है, अगर डालना चाहते हैं तो डालिए, नहीं तो आप इसे भी खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कास्ट चुनना होगा। अब बहुत सारे लोग ये पूछते हैं कि हम कौन से कास्ट से होंगे तभी आवेदन दे सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको बता दें कि अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो आप जो यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे जनरल में जितने भी कास्ट आते हैं लगभग सभी कास्ट का जो है यहाँ पे नाम दिया जा, जा रहा है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो आप अगर ब्राह्मण, राजपूत या फिर भूमिहार किसी भी जाति से हैं तो आप जो यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। मेरा जैसे कि भूमिहार है तो मैं यहाँ पे जो है भूमिहार सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद आपको जो है नीचे से आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है नेम यहाँ पे डालना है फादर्स का, उसके यहाँ पे ऑटोमेटिक हिंदी में आ जाएगा। अगर हिंदी में कुछ गड़बड़ होता है, कुछ गलत होता है तो आपको करना क्या है, गूगल इनपुट टूल लिखना है हिंदी। तो आप जो है वहाँ पे गूगल इनपुट टूल आपका आ जाएगा, वहाँ पे आपको इंग्लिश में टाइप कीजिएगा तो हिंदी में आ जाएगा। उसके बाद वहाँ पे आप कॉपी पेस्ट यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद आपको जो यहाँ पे मदर्स नेम इंग्लिश में और यहाँ पे हिंदी में लिखना है, जैसे कि मैं आपको लिख कर दिखा देता हूँ। जैसे ही मैंने दोस्तों यहाँ पे लिख कर यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिंदी में जो है नाम आ चुका है। तो इसी प्रकार से आपका जो है नाम आ जाएगा। अगर कुछ गलती हो जाता है हिंदी में तो आप उस प्रकार से इनपुट टूल का यूज कर सकते हैं। उसके बाद इसको आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं। अगर आप आप हस्बैंड या फिर वाइफ है तो आप उनका नाम दे सकते हैं। यहाँ पे आप जो है मोबाइल नंबर आपको देना है, जो आवेदक का मोबाइल नंबर होगा वो आपको देना है। उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी देना है। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी यहाँ पे जो है सही सही देना है, क्योंकि जब आपका आवेदन यहाँ पे स्वीकृत हो जाता है तो अगर आप नहीं चाहते हैं कि हम ब्लॉक में जाकर लें तो आपके जो ईमेल आईडी पे आपका जो पीडीएफ है वो सेंड कर दिया जाता है और आपके मोबाइल नंबर पर मैसेज के थ्रू बता दिया जाता है कि आपका आवेदन जो है एक्सेप्ट कर लिया गया है और आपको जो है ये आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको डाल देना है। उसके बाद आपको जो नीचे आना है, नीचे आने के बाद यहाँ पे जो है कुल पारिवारिक आय, जो ये जो पूछा जा रहा है दोस्तों, आपके फैमिली मेंबर के सभी को मिलाकर कितना इनकम आपके जो है फैमिली में है, सालाना आठ लाख से कम होना चाहिए, तो आठ लाख से कम ही आपको जो है यहाँ पे डालना है। उसके बाद जो है यहाँ पे आपको जो है फोटो अपना एक सेलेक्ट करना है। फोटो सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे सिर्फ एग्री पे आपको जो है क्लिक करना है और यहाँ पे ऑटोमेटिक आपका जो है सर्किल यहाँ पे रहेगा, अप्लाई ऑफिस आपका जो ऑटोमेटिक यहाँ पे रहेगा। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, ये जो वेरिफिकेशन वर्ड आपको दिख रहा है वो आपको डालकर यहाँ पे जो है सबमिट कर देना है। तो मैंने जो यहाँ पे पहले से आवेदन कर रखा है तो मैं आपको जो है यहाँ पे दिखा देता हूँ कि किस प्रकार से जब आप आवेदन करते हैं तो आपका प्रिंट आउट निकलता है। जैसे ही आप सबमिट करते हैं दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपको जो एक पीडीएफ आ जाएगा, वहां पे आप जैसे प्रिंट पे क्लिक कीजिएगा तो ये पीडीएफ आपका जो है डाउनलोड हो जाएगा। पीडीएफ डाउनलोड होने के बाद आपको जो नीचे आना है, नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको जो है दिख रहा होगा ऑनलाइन आवेदन की तिथि और यहाँ पे नीचे आपको दोस्तों दिखेगा सेवा प्रदान करने की प्रस्तावित तिथि, यानी कि इतने डेट के अंदर अंदर जो है आपको वेरिफिकेशन करवा लेना है, नहीं तो आपका जो है यहाँ पे रद्द कर दिया जाएगा। यानी कि इतने दिन के अंदर अंदर आपका जो है ews certificate बन जाएगा। तो यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से दिख जाएगा। साथ में नीचे में आपको कुछ जानकारी दिया गया है, आपका जो भी ग्राम पोस्ट और जो भी आपने पारिवारिक दिया होगा, यहाँ पे कितना आपका वार्षिक जो है आय है वो आपका लिखा हुआ रहेगा और भी जानकारी यहाँ पे दिया हुआ रहेगा। तो आपको करना क्या है दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि फिजिकल वेरिफिकेशन किस प्रकार से होता है। दोस्तों मैंने आपको एक वीडियो में जानकारी दिया था कि यहाँ पे जब फिजिकल वेरिफिकेशन आप लोग करवाते हैं तो आपको जो है यहाँ पे एक एफिडेविट आपको लगाना होता है, जो कि आपको अपने कोर्ट से बनवाना होता है। लेकिन दोस्तों अब जो है यहाँ पे ये प्रोसेस हटा दिया गया है, अब आपको एफिडेविट नहीं लगाना होता है। हालांकि पहले भी बहुत सारे जिलों में जो है यहाँ पे एफिडेविट नहीं लगाना होता था, डायरेक्ट जो है वहाँ पे फिजिकल वेरिफिकेशन हो जाता था आपके डॉक्यूमेंट्स का। अब दोस्तों ये जो है लगभग सभी जिलों में चालू कर दिया गया, लेकिन अभी भी कुछ जिलों में हो सकता है कि यहाँ पे फिजिकल वेरिफिकेशन में जो है आपको एफिडेविट मांगा जाए। दोस्तों आपको बता दें कि वहां पे आपको कोई भी एफिडेविट नहीं लगवाना है। यहाँ पे आपका जितना भी सपोर्टिव डॉक्यूमेंट है, जैसे कि आपका आधार कार्ड हो गया, आपका जो है यहाँ पे जो भी आपने डॉक्यूमेंट लगाया है सारा डॉक्यूमेंट और इसका प्रिंट आउट आपको जो है ले लेना है। ये प्रिंट आउट लेने के बाद आपको किसी भी प्रकार का कोई फॉर्म यहाँ पे नहीं भरना है। पहले आपको जो एक ऑफलाइन फॉर्म लेना होता था, उस फॉर्म को भरकर आपको जो अपने सी आई से जो है यहाँ पे वेरीफाई करवाना होता था तभी आपका जो है यहाँ पे बन पाता था। लेकिन अब जो है आपको सीआई से वेरीफाई करवाने की ज़रूरत नहीं है। आप सारा डॉक्यूमेंट लेकर जैसे ही वहाँ पे जाते हैं, अब डॉक्यूमेंट कौन कौन सा लगता है दोस्तों ये मैंने पहले वीडियो में भी बता रखा है। और यहाँ पे जो है जब आवेदन आप कर रहे हैं तो आपने जो भी डॉक्यूमेंट लगाया है वही सारा डॉक्यूमेंट लगाना है। साथ में आपको जो है यहाँ पे अपना जो है आय प्रमाण पत्र लगाना है, यहाँ पे आवासीय प्रमाण पत्र लगाना है। और दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे लोग पूछते हैं कि जाति प्रमाण पत्र, तो दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पे आपको जाति प्रमाण पत्र लगाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जनरल कास्ट का जाति प्रमाण पत्र बनाना इतना आसान नहीं है। तो आपको जो यहाँ पे आय प्रमाण पत्र और जो है आवासीय प्रमाण पत्र यहाँ पे आपको बनवाना है। और दोस्तों आवेदन करने से पहले आपको एक बात का खास ख्याल रखना है कि आपको जो यहाँ पे अपना आवासीय प्रमाण पत्र और जो है अपना जो आय प्रमाण पत्र है वो पहले बनवा लेना है, उसके बाद ही आवेदन आपको देना है। क्योंकि जो आपका वेरिफिकेशन का टाइम दिया गया, जो डेट मैंने आपको दिखाया, उस डेट के अंदर अंदर आपको जो वेरिफिकेशन करवाना होता है, उसके बाद आपका जो वेरिफिकेशन नहीं हो पाएगा। तो उसके पहले ही आपको जो ये सभी डॉक्यूमेंट वहाँ पे जमा करना होगा। ये सारा डॉक्यूमेंट लेकर आपको सिर्फ अपने आरटीपीएस काउंटर पर जाना है, वहीं पर आपका जो सारा डॉक्यूमेंट वेरीफाई कर दिया जाएगा। वहां से बता दिया जाएगा कि आपका डॉक्यूमेंट कहां पे वेरीफाई किया जाएगा। और आपको कहीं भी सीआई से ना ही साइन करवाना है और ना ही आपको जो किसी भी प्रकार का एफिडेविट यहाँ पे बनवाने की जरूरत है। तो पहले जो है जो भी प्रोसेस था वो प्रोसेस हटा दिया गया, अब जो है प्रोसेस बहुत ही आसान कर दिया गया है। तो इस प्रकार से दोस्तों आपको जो अपना ews certificate बनवाना है और अपना जो है ews certificate का लिए जो है वेरिफिकेशन करवाना है। दोस्तों आपको बता दें कि जैसे ही आप वहाँ पे वेरीफाई करवाते हैं, सारा डॉक्यूमेंट आपका वेरीफाई कर लिया जाता है, उसके बाद आपको एक से दो दिन के अंदर अंदर आपका जो है ews certificate बन जाता है और आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी, जो ईमेल आईडी आपने जो आवेदन करते समय दिया है वो ईमेल आईडी पे आपको जो पीडीएफ के रूप में भेज दिया जाता है। तो उसके बाद आपको जो है कहीं भी जाकर उस पीडीएफ उसे निकलवाना नहीं होता है, आप उस पीडीएफ को जो है खुद से भी कहीं प्रिंट आउट करवा सकते हैं। आपको जो है आपके ब्लॉक जाकर आपको वो लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो जो है डिजिटली वेरीफाइड होता है, आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।